do choti wali syrup एक आयुर्वेदिक दवा है। यह खून की कमी को दूर करके शरीर को स्वस्थ बनाती है। महिलाओं के शरीर में पीरियड्स का आना एक नॉर्मल प्रक्रिया है, लेकिन किसी कारण से पीरियड्स नहीं आते हैं। साथ ही हार्मोन गड्डी एच बद्धी की वजह से कम उम्र में ही चेहरे पर दाग धब्बे हो जाते हैं, बाल समय से पहले सफेद होने लग जाते हैं और भी बहुत सी समस्याएं हो जाती हैं। female radson syrup को लेने से पीरियड्स रेगुलर होते हैं और खून की कमी दूर होती है। पीरियड्स के समय होने वाले पेट दर्द, कमर दर्द, जी मछली करने को ठीक करती हैं। ये syrup पीसीओडी की समस्या को भी जड़ डेथ से ठीक करती हैं। इस syrup में ऐसे इंग्रेडिएंट्स होते हैं जो शरीर में जाकर पीरियड्स को रेगुलर करते हैं। अगर आपके बच्चेदानी में छेद है जिसके कारण आप मां नहीं बन पा रही हैं, तो यह उसे भी ठीक करने में हेल्प करते हैं। जिन ग्रिल्स के अभी पीरियड्स चालू हुए हैं उनके लिए यह काफी अच्छी syrup है। यह syrup सभी लोगों को लेनी चाहिए जिसे यह शरीर में जाकर इम्यूनिटी पावर को स्ट्रांग बनाती है। do choti wali syrup में इंग्रेडिएंट्स। female syrup में सभी आयुर्वेदिक इंग्रेडिएंट्स हैं जो महिलाओं के शरीर में जाकर अच्छे से काम करते हैं। इसके अंदर अशोका, लोधा, अर्जुन, अश्वगंधा, सतावरी, अजविन्न, आंवला, गुर्च, अमलतास, कंबल, अभ्रक, भस्मा, लोह भस्मा, ढाई का फूल, जागरी, सतलोबन, सोंठ, सोया, गोखरू, माकोए, हर्रा, बेहेरा जैसे और भी इंग्रेडिएंट्स हैं। ये सभी आयुर्वेदिक हैं जिनके कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होते।
हैं।
female radson syrup को खरीदते समय आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, जैसे इसकी कीमत अच्छे से जांच करके ले, इसकी एक्सपायरी डेट अच्छे से चेक करके ही इसे ले, जिसे किसी भी तरह की समस्या का सामना नहीं करना पड़े। और सबसे अहम बात, syrup की पहचान की पुष्टि अवश्य कर ले, जिससे आप ठगी जैसे मामले से बच सकते हैं। do choti wali लड़की। female radson syrup uses, लेने का तरीका। female radson syrup को अगर आप ठीक तरह से नहीं लेंगे तो यह असर नहीं करेगी। इसे आपको 10 एम एल पानी में मिक्स करके लेना है और सुबह शाम को कंटिन्यू लेना है, जिसे यह शरीर में अच्छे से वर्क कर सके और हीमोग्लोबिन की मात्रा को बढ़ाकर खून की कमी को दूर कर सके। female radson syrup. Female radson syrup की पहचान, do choti wali लाडकी एक आयुर्वेदिक दवा है जिसे महिलाओं के लिए बनाया गया है। महिलाओं के शरीर में किशोरावस्था के बाद से ही काफी बदलाव आते हैं। उन्हीं में से एक बदलाव आता है मासिक धर्म का आना, जिस वजह से उन्हें बहुत सी समस्याओं का सामना करना पड़ रहता है, जैसे कमर दर्द, पेट दर्द, जी मछली करना, भूख नहीं लगना, हाथ पैरों में दर्द और पीरियड्स के दौरान खून का जायदा आना, कम आना, पीरियड्स का लंबे समय तक बने रहना और किसी किसी के पाइप सिक्स मंथ तक पीरियड्स नहीं आते हैं, ऐसी बहुत सी समस्याएं होती हैं। उन सभी समस्याओं के निदान के लिए female radson syrup को लिया जाता है। female radson syrup से जुड़े सवालों के जवाब। प्रश्न एक, इसे गर्भवती महिलाएं ले सकती हैं या नहीं? उत्तर, female radson syrup को गर्भवती महिलाएं नहीं ले सकती हैं। इसको लेते समय हार्मोन का स्तर बी आर एच जाता है, जिसे गर्भवती महिलाओं पर प्रतिकूल प्रभाव पर डी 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 एच सकता है। प्रश्न दो, female radson syrup को लेते समय कुछ परहेज है? उत्तर, female radson syrup को लेते समय कुछ परहेज है जिन्हें करने पर ही आपको इनके रिजल्ट अच्छे मिलेंगे। जैसे आपको तीखे मसाले, मांस, मछली, अचार नहीं खाना है। प्रश्न थ्री, female radson syrup को कितने समय तक लेना है? उत्तर, female radson syrup को आपको कम से कम टू मंथ लेना है, जिसे यह शरीर में जाकर अच्छे से वर्क कर सके। प्रश्न पांच, female radson syrup को किस एज से लेना स्टार्ट करना चाहिए? उत्तर, female radson syrup महिलाओं की आयुर्वेदिक दवा है। इसे जब से पीरियड्स स्टार्ट हो जाते हैं थर्टीन चौटीन एज से लेना स्टार्ट कर देना चाहिए, जिसे आगे चलकर पीरियड्स कंटिन्यू रहे।
दोस्तों, वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन घंटी को ऑन करें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you for watching.